दोस्तों, आज के वीडियो में हम बात करेंगे patchy hair loss के बारे में। वैसे तो hair loss बहुत सारी किस्म के होते हैं, जैसे pattern hair loss, diffuse hair loss, patchy hair loss, लेकिन patchy hair loss बालों के लॉस की एक ऐसी किस्म है जो थोड़ा सा हटके होती है। इसके अंदर बाल जेनेटिक कारणों से नहीं जाते, इसके कारण बाल हमारे खान पान की आदतों की वजह से नहीं जाते, इसके कारण बाल इम्यूनिटी के रिवर्स होने से जाते हैं। जी हाँ दोस्तों, इसके बारे में आज हर वो चीज़ जानने का प्रयास करेंगे जिसके बारे में आप जानने को उत्सुक रहते हैं। यदि आपने अब तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेरा अनुरोध कि आप आगे बढ़ने से पहले चैनल सब्सक्राइब अवश्य कर लें और नोटिफिकेशन बेल दबाना ना भूलें। दोस्तों, patchy hair loss बालों के झड़ने की एक ऐसी किस्म है जो हमारी इम्यूनिटी से संबंधित होती है, यानी हमारी शरीर की प्रतिरोधक क्षमता जब रिवर्स काम करना शुरू कर देती है तब हमें patchy hair loss होता है। इसे विज्ञान की भाषा में alopecia areata कहते हैं। alopecia का अर्थ होता है बालों का झड़ना, गंजापन, और areata का अर्थ होता है एरिया। जब बाल शरीर के किसी भी हिस्से से, किसी भी एरिया से इरेगुलर या रेगुलर शेप में जाते हैं तब इसे alopecia areata कहा जाता है। ये स्कैल्प में भी हो सकते हैं, दाढ़ी मूछों में भी हो सकते हैं, शरीर के अन्य पार्ट में भी हो सकते हैं, कहीं भी इस तरह का patchy hair loss हो सकता है। Patchy hair loss में चकते के आकार में, चाहे वो इरेगुलर हो या रेगुलर हो, शरीर के किसी भी हिस्से से बाल चले जाते हैं। ये होता है शरीर की इम्यूनिटी रिवर्स होने से। जो शरीर की प्रतिरोधक क्षमता बीमारियों से शरीर को बचाने का काम करती है, यदि वही बीमारी लगाने लग जाए तब इसे ऑटो इम्यून डिसऑर्डर कहते हैं। शरीर में ये किसी भी अंग में हो सकते हैं। जब ये बालों में होते हैं तो ये alopecia areata कहलाते हैं। ये किसी भी उम्र में हो सकते हैं, किसी भी लिंग में हो सकते हैं, यानी महिला में, पुरुष में, बच्चों में, बड़ों में, वयस्कों में, बूढ़ों में, किसी में भी हो सकते हैं। लेकिन बच्चों में इसके होने की दर ज़्यादा होती है क्योंकि बच्चों की इम्यूनिटी वयस्कों की अपेक्षा थोड़ी सी कमज़ोर होती है। दोस्तों, ये जेनेटिकली भी हो सकते हैं। 15% लोगों में alopecia areata गुणसूत्रों की वजह से होते हैं, जेनेटिक कारणों से होते हैं, वंशानुगत होते हैं, हेरिडिटरी रीजन से होते हैं। दुनिया के हर हिस्से में alopecia areata पाया जाता है। अमूमन 1000 में 2 लोगों को alopecia areata की शिकायत होती है, यानी 0.02% इसकी प्रिवेलेंस पूरी पॉपुलेशन में देखी जाती है। भारत के अंदर भी लगभग इसकी यही दर है। दोस्तों, इसकी अमूमन 3 किस्म होती हैं, यानी इसकी 3 अलग-अलग स्टेजेस होती हैं। इसकी शुरुआत आमतौर पे alopecia areata से होती है, जिसमें पैच बनते हैं। ये बढ़कर alopecia totalis में कन्वर्ट हो सकता है, यानी पूरे सिर में से बाल जब चले जाते हैं तो उसे alopecia totalis कहते हैं। और ये आगे बढ़कर alopecia Universalis में भी कन्वर्ट हो जाता है, जिसके अंदर सारे शरीर के बाल इंक्लूडिंग सिर, यानी सिर से भौहों से, दाढ़ी से, मूछों से, इंग्वाइनल रीजन से, एक्सिलरी रीजन से और अन्य बॉडी पार्ट से सब के सब जब बाल चले जाते हैं तो इसे alopecia Universalis कहते हैं। और कुछ लोगों में इसके ओफिसिस पैटर्न भी होते हैं जिसमें से बाल कान के पीछे से और ओसिपिटल रीजन से चले जाते हैं। इस तरह से इसकी अलग अलग टाइप्स होती हैं। दोस्तों, alopecia areata यदि समय से पता लग जाए और इसका इलाज शुरू हो जाए तो इसको ठीक किया जा सकता है। बहुत बार स्ट्रेस भी इसका कारण देखा गया है। इसके अलावा Vitamin -D की कमी होना, थायराइड डिसऑर्डर होना, Hormonal imbalance होना, पोल्यूशन का होना या अन्य फैक्टर्स भी alopecia areata की तरफ जा सकते हैं। बहुत सारे कैंसर के पेशेंट्स के अंदर जब कीमोथेरेपी दी जाती है तब भी alopecia areata या alopecia totalis मनुष्य को हो सकता है। सिर के सारे के सारे बाल चले जाते हैं जो कि कीमोथेरेपी बंद होने के बाद दोबारा से वापस आ जाते हैं। तो दोस्तों, यदि आप या आपका कोई जानकार या कोई रिलेटिव alopecia areata, totalis या यूनिवर्सलिस से ग्रस्त है तो पहली बात तो आप चिंता ना करें, क्योंकि चिंता और स्ट्रेस से बीमारी बढ़ जाती है। आप एक ऐसे साइकिल में ट्रैप हो जाते हो जिसको रिवर्स करना मुश्किल होता है। मैं अपने सभी पेशेंट को यही कहता हूँ कि सबसे पहले आपको चिंता से बाहर निकलना है, तनाव से बाहर निकलना है। दोस्तों, बहुत ज़्यादा हद तक इस बीमारी को मैनेज किया जा सकता है। बहुत सारी herbal treatment ऐसी हैं, बहुत सारे आयुर्वेदा के अंदर ऐसी जड़ी बूटियां हैं, बहुत सारी आयुर्वेदा के अंदर ऐसी औषधियां हैं जिनको इस्तेमाल करने के बाद और lifestyle पे काम करने के बाद 90% पेशेंट को पूरी तरह से ठीक किया जा सकता है। तो आप बिल्कुल चिंता ना करें। तो दोस्तों, यदि आपको alopecia areata है तो आप बिल्कुल भी घबराएं नहीं, इसका इलाज संभव है। मैं उम्मीद करता हूँ आज का ये video आपको अच्छा लगा होगा। यदि आपको लगता है ये किसी और के भी काम आ सकता है तो इसे शेयर अवश्य करें। मिलते हैं अगले video में फिर एक नए विषय के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।